स्वागत है आप सभी का Latest Reaction Mix के एक और नए वीडियो में। तो दोस्तों आज हम DD React वाले आलोक रंजन का वीडियो देखने जा रहे हैं और वीडियो का टाइटल है is Kashmir Dead Horse for Pakistan। तो शुरू करते हैं आज का mix reaction.
नमस्कार दोस्तों, DD React के एक और रिएक्शन वीडियो में आप सभी का स्वागत है।
नमस्कार।
तो मैं आज आपके सामने लेकर आया हूं पाकिस्तान के दो बड़े जाने माने चेहरे हैं जो बड़ी बेबाक बातें करते हैं, बहुत क्रिटिकल मुद्दों के को उठाते हैं।
अच्छा,
तो जुनैद अकरम साहब के पॉडकास्ट पर आए हैं सैयद मुजम्मिल। तो उनमें से एक हिस्सा मैंने निकाला है जिसमें वो इंडिया की बातें कर रहे हैं, बाकी तो पाकिस्तान की बातें हैं तो उससे हमारा कोई ज़्यादा मतलब नहीं है।
सैयद मुजम्मिल। हाँ।
इंडिया पाकिस्तान और इस पर जो बातें हुई हैं तो वो मुझे निकाल कर दिया गया है कि भाई ये जो हैं वो मेन मुद्दे हैं इंडिया और पाकिस्तान पर इन्होंने जो बातचीत की है। तो आइए देखते हैं कि किस तरह की बातचीत हुई है, इसमें क्या नया समझने को, सीखने को और जानने को मिलता है। चलिए।
तो बहुत कम लोगों को पता है ये एसएसजी जो है फ़ौज के अंदर, ये भी अमेरिका ने बना कर दी थी रूस के अगेंस्ट, और अयूब साहब ने फिर पैसा लेना शुरू कर दिया और वो पैसा लेके उन्होंने रूस के अगेंस्ट को जो लड़ना था वो उन्होंने इंडिया पे महाज़ खोल दिया। तो गोरों ने कहा कि भाई ये क्या स्कैम कर दिया है, <laughs> मतलब हमसे तो कहा था कि वो हाँ हम तो मॉस्को पे झंडा लगाएंगे, दिल्ली पे लगाने की कोशिश करना शुरू कर दी है।
डबल गेम है शुरू से।
तो ये था कि ये इतना केओस दिखाई देता है शुरू में आपको। पहले ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन आती है, फिर अयूब कहता है सेकुलरिज्म थोड़ा सा लेके आना है, और बाद में वो भी चेंज हो जाता है।
What did India do so different शुरू में ही कि उनकी सिमत अलग निकल गई और हमारी हमारी तो आपने जैसे बताई। What did they do so different?
Indians को ये पता था कि ये कंटिन्यूटी है इंडस वैली सिविलाइजेशन की, जो सात हज़ार साल पुरानी तहज़ीब है और हमारी ये वैल्यूज़ हैं।
Hmm hmm
फिर नेहरू के आइडियाज़ भी क्लियर थे कि सेकुलर रियासत होगी। उसकी वजह यह है कि हमने कभी भी किसी को सप्रेस नहीं करना कि ये ज़ुबान बोलो और ये ना करो। तो हमारे यहाँ पर ये हुआ कि पहले ही ढाका में जाके अंग्रेज़ी में तर, तकरीर करते हुए कहा कि उर्दू बोलनी है आइंदा से, जो कि मेरा ख्याल है ख़ुद को भी नहीं थी आती।
hmm
हाँ।
तो खैर आगे बढ़ते हुए हिंदुस्तान में ये नहीं हुआ। तो एक तो सेकुलर प्रिंसिपल कि जो भी हिंदुस्तान का शहरी है, कता नज़र इससे कि उसका मज़हब, उसका रंग, उसकी नस्ल क्या है, बेशक रेसिज्म वहाँ पर अभी भी है और अब भी हो रहा है सारा कुछ। अब तो खैर एक डायरेक्शन बदलने की कोशिश की जा रही है वहाँ भी, लेकिन एक तो कॉन्स्टिट्यूशन का आना जो यहाँ पर 73 तक नहीं आ सका, उससे पहले जो आया वो तो मजाक था क्योंकि वो मार्शल लॉज के दौर में आता रहा, गैर जमाती इलेक्शन होते रहे, फ़ातिमा जिन्ना को गद्दार करार दे दिया जो फाउंडिंग फादर की बहन थी।
hmm hmm
तो वहाँ पर एक सेकुलर प्रिंसिपल मुझे लगता है। दूसरा सिविलियन सुप्रीमेसी इसीलिए बेहतर रही और आज तक को नहीं हुआ क्योंकि कांग्रेस जो है वो एक बड़ी मजबूत जमात थी, बड़ी ऑर्गेनाइज थी, उसके जो लीडरान थे उनकी आवाम से कनेक्टिविटी बहुत ज़्यादा थी, लीगर्स की नहीं थी।
हुसैन हक्कानी साहब तो लिखते हैं कि पार्टीशन के बाद वो सोचते रहे कि अब जाना कहाँ है, करना क्या है। बहुत से लोग ये सवाल करते थे कि अब क्या करें, ये बना लिया है अब।
So bored.
हाँ, इवन जिन्ना साहब का अपना घर जो मालाबार हिल्स वाला था हिंदुस्तान में, वो उन्होंने कहा कि मैं आके गर्मियों की छुट्टियाँ वहीं गुजारा करूँगा। ये बताता है कि उनका ये विज़न नहीं था कि बॉर्डर बंद हो जाएंगे,
अच्छा।
हम्म।
हम्म।
इतना तो सीरियस नहीं लिया हमने ना यार, लेकिन वो हुआ बाद में कुछ और, बिल्कुल ट्रेजेक्टरी मुख्तलिफ हो गई बिल्कुल।
हम्म।
तो एक तो ये है कि वहाँ पर एक सिविलियन एजेंसी बड़ी स्ट्रॉन्ग थी और वो नेचुरली होती है।
आपकी है।
जिस तरह आज आप तीन चार पार्टीज़ को कंपेयर कर लें तो एक पार्टी स्ट्रॉन्ग है, वेल कनेक्टेड है, दूसरी नहीं है। तो कांग्रेस और लीग का जो फ़र्क था वो हिंदुस्तान और पाकिस्तान का फ़र्क था, क्योंकि नेहरू साहब ने आके जो रिफॉर्म्स की, जो लैंड रिफॉर्म की, सबसे बड़ी बात कि redistribution of land was very very necessary.
हम्म। हम्म।
उनका एक इंटरव्यू है कि हमें पहले से इल्म था कि लीग की जो क़यादत है मुस्लिम लीग की, वो सारी है ही वडेरों की आधी से ज़्यादा, तो वो एलीट थे।
एलीट थे बेसिकली।
तो मैं तो अक्सर कहता होता हूँ ये एमनेस्टी स्कीम थी एक बेसिकली।
<laughs> पाकिस्तान ले लो।
तो उसमें यह है कि जिसको भी ख़तरा है कि मेरी ज़मीनें छीन ली जाएंगी, वो इस तरफ आ जाए।
हम्म।
आसान है ना, मैंने ऐलान कर दिया मेरे ग्रुप में आ जाओ, तुम्हारी ज़मीन बचा लूँगा। और वही हुआ कि वो तीस चालीस ख़ानदान आज तक वही मखदूम, आज तक वही कुरैशी और वही सब चल रहा है।
हाँ।
हम्म।
अभी तक हम सिंध में बैठे हुए हैं, यहाँ पर भी वही चल रहा है। हिंदुस्तान में लैंड रिफॉर्म हो गई, वडेरे की ताकत को तोड़ दिया गया।
हम्म।
वहाँ जो प्रिंसली स्टेट्स थीं उनके जो बादशाह थे या प्रिंसेस थे, उन्हें कहा गया कि भाई इलेक्शन लड़ो, और दूसरा मोनोपोली तोड़ दी।
मोनोपोली तोड़ दी उसकी।
तो वो एविडेंट है उसके बाद से। और उसके बाद फिर जब हर चीज़ एक गाड़ी।
देखिए, कई लोगों को मैंने, अच्छा अब पता नहीं क्यों मुझे ऐसा लग रहा है कि शायद सैयद मुजम्मिल भाई ने कहीं मेरे वीडियोस तो नहीं देख लिए हैं, क्योंकि ये जिक्र, हालांकि मैं इस पर वो नहीं कर रहा, उन्होंने पढ़ी होगी चीज़ें जैसे मैंने पढ़ी हैं, जैसे मैंने न्यूट्रल हिस्ट्री पढ़ी है, जैसे मैंने चीज़ों को ढूंढा है, तो उन्होंने भी क्या होगा, जाहिर सी बात है बहुत पढ़े लिखे आदमी हैं, बहुत नॉलेजेबल आदमी हैं, तो उनके पास भी जानकारी होगी जो मेरे पास है, नॉर्मल बिल्कुल जो उस लेवल तक कोई पढ़ाई करता है उसके पास ऐसी जानकारियाँ होती हैं। तो मैं अक्सर ये बातें अपनी वीडियोस में भी कर रहा हूँ पिछले कुछ, कुछ एक आध महीने से,
हाँ। अच्छा।
और इसको साबित करने के लिए मैं आ, लोग मुझ पे कहते हैं पाकिस्तान से comment करके कि नहीं नहीं आप तो झूठ बोल रहे हैं, ऐसा थोड़ी ना होता है, ये पॉइंट गलत है आपका। तो देखिए, एक पाकिस्तानी इंटेलेक्चुअल ने भी ये बात कही है, और मैं एक बार फिर से पंडित जवाहरलाल नेहरू का, जो हमारे फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर थे, उनकी वो ऑन रिकॉर्ड स्टेटमेंट में सुनवाना चाहता हूं, जिसमें उन्होंने साफ-साफ कहा था कि मोहम्मद अली जिन्ना आजादी की जंग में शामिल नहीं थे, क्योंकि उनको पता चल गया कि लैंड रिफॉर्म्स हम करने वाले हैं, जागीरदारी चली जाएगी, जमीनें जमींदारों की चली जाएंगी, इसलिए उन्होंने अलग स्टेट मांगा, पाकिस्तान बनाया।
उनको तो सब झूठ लगता है। अच्छा। हम्म।
और आज देखिए वही बात मैं कह रहा हूं, वडेरा सिस्टम आज भी जारी है, आज भी उन्हीं फैमिलीज का राज है पूरे पाकिस्तान पर जो उस वक्त भी ताकतवर थी, आज भी ताकतवर हैं और शायद आने वाले वक्त में भी ताकतवर रहेंगी। सुनिए पंडित जवाहरलाल नेहरू की ये बात।
Mr. Jinnah was not involved in the fight for independence at all. In fact, he opposed it. The leaders of the Muslim League were Big landlords and the like, who did not like land reform. We were very anxious to have land reform,
वाह।
which we did have afterwards. And that was one reason that we agreed to partition, because we thought that if they remained with us, apart from this trouble continuing,
सुन लिया आपने? तो मैं कोई भी बात ऐसे नहीं करता, मैं बगैर सबूत कोई बात नहीं कहता। और यही बात सैयद मुजम्मिल भाई ने भी कही है कि जिन्ना साहब ने कहा अपने लोगों को, चलो भाई सबकी रियासतें मैं बचाऊंगा, आ जाओ पाकिस्तान, और यही हुआ।
अपना फायदा देखा।
नहीं तो आज बताइए कि पाकिस्तान की हालत कैसी है।
<laughs>
हमने डेमोक्रेसी की राह पकड़ी, मजबूती से डटे रहे। कई ऐसे मौके आए जब डेमोक्रेसी पर हमारे यहां भी खतरा आया, लेकिन हमारी डेमोक्रेसी ढीली नहीं पड़ी, हमारी जनता ढीली नहीं पड़ी।
हम्म। हाँ।
आपकी जनता तो कभी उठी ही नहीं।
सही है।
एक फंक्शन कर रही है वो सही, तो ऐसा नहीं होता कि इंजन उठ के पीछे लग जाए उसका, वो एक ऑर्डर में चलती रहती है।
हम्म।
हमारा तो था ही नहीं ना, तो इसीलिए वो शुरू से they cut to size the military as well. और आज भी वो मारुति सुजुकी में चीफ आता है उनका, और डिफेंस मिनिस्टर से डरता है वहाँ पे, तो किसी की मजाल नहीं है कि वो सोच भी सके सिविलियन के अगेंस्ट कोई बात करने का वहाँ पे।
हम्म। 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 हम्म।
तो वो जो डेमोक्रेटिक ईथोज़ हैं वो आपको अभी भी दिखाई देती हैं। और लोग कहते हैं मोदी आके सब डिस्ट्रॉय कर रहा है, पर्सनैलिटीज़ जो हैं वो रियासत के इंस्टीट्यूशन को तबाह नहीं कर सकती, क्योंकि वो ट्रंप आके चला गया, अमेरिका वही है।
हम्म।
अगर कॉन्स्टिट्यूशन तगड़ा है आपका, सिविल सोसाइटी तगड़ी है और एक सोशल कॉन्ट्रैक्ट तगड़ा है, तो कोर्ट्स काम कर रही हैं, सबसे बड़ी बात।
सोशल कॉन्ट्रैक्ट तगड़ा।
और वहाँ नज़रिया ज़रूरत नहीं हुआ जो यहाँ पर हो गया, जस्टिस मुनीर साहब के अंडर के गवर्नर जनरल बना दिया आपने।
होगा भी नहीं।
मतलब जिन्ना साहब गवर्नर जनरल बने और नेहरू साहब वज़ीर आज़म बने, तो वो एक डेमोक्रेटिक ट्रेडिशन पहले दिन से प्रेसिडेंट सेट नहीं हुआ।
हम्म।
तो ये वो चीज़ें हैं जो जिसको एक्सेप्ट करना बहुत तल्ख है, लेकिन लोग करते हैं। हिंदुस्तान के अंदर भी एक ग्रुप है जो गांधी साहब के अगेंस्ट गॉडसे को सपोर्ट कर रहा होता है।
हम्म।
तो ये इसमें कोई ऐसी बात नहीं है कि आपने क्यों बात कर दी किसी के अगेंस्ट, ये पूरी दुनिया में होता है।
हम्म। हम्म।
और वही बात कि खौफज़दा होंगे तनकीद से तो नहीं चलेगा काम। तो ये वो रियलिटीज़ हैं जो एक्सेप्ट करेंगे तो शायद रिफॉर्म आ जाए। कारगिल में क्या बताया कि आप फ़ातेह Kashmir बन जाएंगे, आप वहाँ जाके जंग लड़ें और दोबारा ले लें उस ख़ित्ते को। उसमें देख लें वो ये खामोशी कहाँ तक किताब है जनरल शाहिद अजीज़ की, तो उसमें वो कहते हैं कि 600 लोगों ने बॉर्डर क्रॉस किया, 400 की लाशें भी नहीं उठाई हैं आपने, वहीं पे फेंक के आ गए, क्योंकि आपने माना ही नहीं ये हमारे बंदे थे।
हम्म। इनफैक्ट फुटेजेस भी हैं यूट्यूब पे वेयर ना इंडियन आर्मी जो है दफन कर रही है
सरेंडर कर रहे हैं दोनों तरफ की हैं। जी जी जी,
हम्म।
मार्टर्स को।
उन लोगों को तो वो इसीलिए कि आपने एक्सेप्ट नहीं किया। तो ये डॉगमेटिक थिंकिंग का इतना बड़ी प्राइस आप पे कर रहे हैं और अब भी कर रहे हैं। उसकी वजह है कि अब भी यही है कि जी हमने हमें कोल्ड वॉर की स्टेट में है हिंदुस्तान से। भाई देर उनके बाद डैम, वो उतना सॉफ्टवेयर बेच रहे हैं जितना आपका जीडीपी है।
हम्म।
स्टेट ऑफ महाराष्ट्र का पूरा जो जीडीपी है पाकिस्तान से ज़्यादा है एक स्टेट का।
हम्म।
उनका गोवा का जो टूरिज़्म है आपके पूरे मुल्क का पिछले दस साल में नहीं है, एक साल का जो उनका है। तो आप अपने आप को एक ऐसा जायंट समझते हैं कि हम नहीं इनसे बात करेंगे, They don't give a damn
ट्रू।
करिए।
man. अपने आप को एनालाइज तो करें कि आपका साइज़ क्या है इंटरनेशनली।
हम्म।
हम्म।
आपने ये सोचा कि चूँकि हमने हिंदुस्तान के अगेंस्ट काम करना है, अगेन फ़िलासफ़ी, क्योंकि आप डॉगमेटिक सोच रहे हैं कि वो हमारा दुश्मन है। वो मॉर्गेंथो ने कहा था ना कि पाकिस्तान को यूनाइट ही एक चीज़ करती है, हेटरेड फॉर द हिंदू, इसके अलावा कुछ कॉमन ही नहीं है।
हम्म। हाँ।
पश्तून, बलोच, गिलगिती, पंजाबी, सिंधी सब अलग हैं।
सब अलग है।
उनके पास कॉमन ग्राउंड ये था, हमें हिंदू से अलग कमरे में बंद कर दो। सोशल कॉन्ट्रैक्ट ये था आपका, दो कौमी नज़रिया जो सेवेंटी वन में फ्लॉप हो गया।
हम्म। हम्म।
आपके अपने फिफ्टी वन परसेंट मुसलमान भाइयों ने कहा कि हमारी जान छोड़ दें, नहीं काम आया ना आपका ये जो बाइंडिंग ग्लू बनाई थी आपने।
हम्म।
तो खैर वो
अच्छा, ये बात जब मैं कहता हूँ ना तो इस पर भी पाकिस्तान से बड़ा ज़बरदस्त रिएक्शन आता है कि दो कौमी नज़रिया आपको क्या पता है, हम यहाँ आज़ादी से सांस ले रहे हैं। अरे भैया मुजम्मिल की बात सुनो।
हम्म।
और दो कौमी नज़रिया क्या था कि जी हिंदू और मुसलमान साथ नहीं रह सकते। इंडिया में पाकिस्तान बनने से पहले भी हिंदू और मुसलमान साथ रहते थे और पाकिस्तान बनने के बाद भी हिंदू मुसलमान साथ रहते हैं और पाकिस्तान नहीं रहने के बाद भी हिंदू मुसलमान साथ रहेंगे।
आज भी रहे। हाँ।
यहाँ पर
<laughs>
बातों बातों में निकल जाता है। मैं ये नहीं कह रहा कि पाकिस्तान एकदम नक्शे से गायब हो जाएगा, नहीं नहीं भैया गायब नहीं कर रहा हूँ, एक बात कह रहा हूँ जो बात जो थोड़ी आपको हिट करे।
हम्म। हो भी सकता है।
दो कौमिया कौमी नजरिया जो था वो फ्लॉप है। इसको आप लोग अपनी अचीवमेंट बताने को मत करें।
हम्म।
जो असली पाकिस्तानी है, जो समझदार पाकिस्तानी है, वो समझता है इन बातों को। और देखिए मुजम्मिल भाई ने कह दी ये बात, फ्लॉप है दो कौमी, जाहिर सी बात है। अगर दो कौमी नजरिया होता तो भाई बांग्लादेश अलग क्यों होता, ईस्ट पाकिस्तान अलग क्यों होता? वो तो इस्लामिक थे ना, वो भी तो इस्लाम वाले थे, वहां भी तो इस्लामिक मेजोरिटी थी, फिर क्यों अलग हो गए वो?
हाँ। सही बात।
वहाँ पर फिर आपने उनको सपोर्ट किया इसलिए कि हिंदुस्तान के वो अगेंस्ट हैं। अब वो हिंदुस्तान से भी डील कर रहे हैं, फिर आप उन्हें कहते हैं टीटीपी को मारो, तो वो क्यों नहीं मार सकते? क्योंकि टीटीपी और वहाँ पर ईस्ट तुर्किस्तान मूवमेंट भी है जो चीन को मारती है, वो मिल जाएंगे।
हम्म।
और तीसरा जो दाइश खुरासान है, आईसिस खुरासान, एक और ग्रुप है, वो तीनों अगर इकट्ठे हो गए तो अफ़गान तालिबान की अपनी रजीम जा सकती है।
Wow.
हम्म।
तो अब वो कहते हैं कि भाई अब तुम्हारी बात माने तो हमारा अपना काम धंधा बंद हो जाएगा। सो
And how do you, how do you see, uh, India and China individually, say, in future?
या हाँ नहीं, इंडिया का तो it looks pretty bright on the economic front. In terms of civil liberties it's not very good. उसकी वजह ये है कि जब इस तरह की रेजीम्स फंक्शन करती हैं और इकोनॉमिकली परफॉर्म कर रही होती हैं तो उसके बाद वो फिर एब्सोल्यूट जो है ना वो अथॉरिटी ले जाती हैं और वो अपोजिशन को भी डिस्ट्रॉय करती हैं, फ्री स्पीच को भी करती हैं।
क्यों?
तो उसमें
अपोजिशन अपने आप डिस्ट्रॉय हो रही है सर मुजम्मिल भाई, इसमें इधर वालों को कुछ करने की जरूरत नहीं है।
ये गलत कर। हम्म।
देखिए, जब जंग होती है, लड़ाई होती है या आ, क्या कहें कंपटीशन होता है, तो बल दोनों तरफ से बराबर लगना चाहिए।
हाँ।
एक बल तो ठीक है, दूसरे के पास बल ही नहीं है,
कोशिश ही नहीं कर रहे,
तो कैसे टिकोगे आप? अब इसको कह दो कि नहीं जी इसने इसको तबाह कर दिया, नहीं बॉस, ये खुद अपने आप को, पाकिस्तान अपने आप तबाह हो रहा है ना, पाकिस्तान को कोई तबाह नहीं कर रहा है, पाकिस्तान अपने आप तबाह हो रहा है।
खुद हो रहे। हाँ सही है।
इंडिया ने कभी पाकिस्तान पर अटैक नहीं किया, लेकिन पाकिस्तान ने जरूर किया, और आज उसका नतीजा क्या है?
हम्म। चार
पाकिस्तान तबाह हो रहा है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि इंडिया तबाह, इंडिया ने तबाह किया पाकिस्तान को? जी नहीं सर, ठीक ये वही बात है, अपोजिशन के पास ताकत ही नहीं रही, अपोजिशन के पास ग्राउंड से जुड़े मुद्दे ही नहीं रहे, अपोजिशन झूठी बातें करता है। मैं तो आज भी कहता हूं कि आप झूठी बातें छोड़ो, मुद्दों पर पकड़ो सरकार को,
बहुत सारी ऐसी बातें हैं।
लेकिन मुद्दों पर पकड़ने के लिए उतनी मेहनत करनी पड़ेगी ना,
हम्म।
निकालना पड़ेगा ना भाई मेहनत करके कमी, वो तो निकाल नहीं पा रहे हैं। राफेल पर माफी मांगी, चौकीदार चोर है पर माफी मांगी, अभी इस पर भी शायद जिस पर सदस्यता गई है ये भी झूठा निकला। कहां हैं आप? असल मुद्दे, जनता बहुत समझदार हो गई है सर, जनता जो है ना वो बहुत समझदार है, वो जानती है कि कहां पे फेक चीजें दिखाई जा रही हैं, प्रोपेगेंडा किया जा रहा है, कहां पे ग्राउंड रियलिटी क्या है।
समझदार है।
अब जनता वो रही नहीं, इंटरनेट का जमाना है और सब ढूंढ लेते हैं फट से चीजें।
आप देख लीजिए कि मीडिया की जो ओरिएंटेशन है हिंदुस्तान में, मुझे पाकिस्तान जैसी लगती है। किसी रवीश कुमार की मिसाल है, मेरा ख्याल है आखिरी चंद अच्छी आवाज़ों में से था, उसने भी इस्तीफ़ा दे दिया क्योंकि चैनल ही वो प्रो मोदी लोग ख़रीदना शुरू हो गए हैं, तो उन्हें पता है कि भाई स्पेस नहीं है, क्या करें अब।
वाह।
तो
स्पेस है, बिल्कुल है स्पेस। पुण्य प्रसून वाजपेयी, अभिसार शर्मा, वो क्या नाम है उस बीबी का, अरे राणा याकूब, क्या नाम है उसका यार, जो भी है, आ, अपने रवीश कुमार यूट्यूब पर आवाजें नहीं उठा रहे हैं, अजीत अंजुम यूट्यूब पर आवाजें नहीं उठ रही हैं।
social media. हाँ।
प्रॉपर स्पेस मिला है, अब तो ज्यादा स्पेस मिल गया है इनफैक्ट। तो आप अगर कहते हैं कि मीडिया पर पाबंदी है, तो पाबंदी तो यहीं भी लग जाती। यूट्यूब, यूट्यूब पर बैन लगाना कौन सी बड़ी बात है, सरकार चाहेगी दो मिनट में लगा देगी, नहीं लगाया ना, सबको बोलने की आजादी है।
हाँ।
वो तो नौकरी थी, यहां तो और आजाद हैं आप, यहां पे कोई किसी का दबाव नहीं है।
तकलीफ मालूम <laughs>
ये तो और अच्छा हुआ इनफैक्ट। नौकरी में तो दबाव होता है, एडिटर ने कुछ कहा, उसके ऊपर मालिकों ने कुछ कह दिया, तो आपको सारी चीजें देखनी पड़ती हैं।
हम्म।
यहां पर कौन सा दबाव है? यहां पर आप अपने मालिक हैं, आप अपनी आवाज जिस तरह से हो सकता है, जितनी ऊंचाई, जितनी मीनार ऊंची बना सकते हैं, उतनी अपनी आवाज की मीनार बना सकते हैं आप। ये मत कहिए, हम इंडिया के लोग जानते हैं। और जाइए देखिए मिलियंस में सब्सक्राइबर है भाई उनके। तो अगर आवाज दबाई जाती तो यहां भी दबाई जाती भाई, सिर्फ न्यूज चैनल पे ही दबाई जाएगी।
सही बात है।
और जबकि न्यूज चैनल देखने के लिए मुझे तो घर में बैठना पड़ेगा, टीवी देखना पड़ेगा।
यहाँ तो social media का ज़माना है, जहां मन करे आप वहां चले जाइए, है कि नहीं?
अभी वो एक बड़ा रीसेंट फिनोमेना अमृतपाल सिंह के नाम से वो हुआ है जो पंजाब में वो बड़ा जो है ना वो खालिस्तानी तहरीक को दोबारा से करने की कोशिश की है उन्होंने।
हम्म हम्म
तो ये मसाइल हिंदुस्तान के हैं और वो ऐसे नहीं है कि सॉल्व ना हो। उसकी वजह कि जब स्टेट फंक्शन कर रही होती है, पैसा आ रहा होता है, तो लोग बंदूक उठाते ही नहीं हैं। कोई बेवकूफ़ नहीं है कि वो अपनी खुशहाली की ज़िंदगी छोड़ के सेपरेटिस्ट मूवमेंट का पार्ट बन जाए।
हम्म हम्म
वो वही लोग बनते हैं जिनके घर में खाने को रोटी नहीं होती।
हम्म
नहीं।
तो वो इसीलिए कि उनको पता है कि रीडिस्ट्रीब्यूट जो है ना वो किस तरह से वेल्थ को कर रहे हैं और सारा कुछ कर रहे हैं। तो हिंदुस्तान का मैं समझता हूँ कि एक पॉइंट पे चाइना से एज हो सकता है, because even under Modi it stays an open society.
Hmm
China is not an open society. और इस तरह की सोसाइटीज़ बेशक आपको नज़र आएंगी कि बड़ा इकॉनमी में डोमिनेट कर रही हैं, वेस्ट को बहुत बड़ा थ्रेट पोज कर रही हैं, but in this region after twenty fifty I think China has to run for its money against India, क्योंकि जिस रैपिड पेस पे इंडियन इकॉनमी और सिविल सोसाइटी जो है ना वो चला सकती है हिंदुस्तान को, वो चीन में नहीं हो सकता, क्योंकि वहाँ ब्यूरोक्रेसी बड़ी टाइटेंड है और उसमें बड़े कंजर्वेटिव पॉलिसीज़ हैं।
हम्म
युआन को लेके उनकी पॉलिसी देख लें और चीज़ों को देख लें, तो ये है कि उसमें एक मुशावरत का अमल चीन में एग्जिस्ट ही नहीं करता। उसमें बस ऑर्डर आते हैं और किस लिहाज से पॉलिट ब्यूरो जो उनका है उसमें
हम्म।
हम्म
कैसे लोग ऊपर आते हैं नहीं पता इतना। तो हिंदुस्तान का तो मुझे लगता है पाकिस्तान को लेके तो एब्सोल्यूट रेलेवेंस है। I mean we are nobodies in front of them any more. Kashmir is an absolute dead horse, you can keep crying on that, they are not going to give it away.
अभी थी अभी नहीं।
ठीक है, इवन आफ्टर थ्री सेवेंटी तो बात ही ख़त्म हो गई ना।
हम्म
अब प्रैक्टिकली एल ओ सी एग्जिस्ट नहीं करती, इट्स एन इंटरनेशनल बॉर्डर, क्योंकि उन्होंने लेजिस्लेट कर दिया इस चीज़ को।
हम्म
तो Kashmir को भी आपने दहाइयों से मिस हैंडल किया है।
हम्म
आपने सिक्सटी फाइव वॉर में खुद शुरू की, बाद में कहा हमने डिफेंड कर ली, हम जीत गए।
एलओसी एक्सिस करती है।
हम्म
मुआवजा ऑपरेशन जिब्राल्टर की बात ही नहीं करते कि हमने घुसाया था लोगों को वहाँ पे, और हमें बताया रात की तारीकी में हिंदू बनिया आया था और हमने बचा लिया मुल्क को जाने दे के।
हम्म
तो खैर उसमें आपने लिख कर दे दिया ताशकंद में कि ये बायलैटरल इशू है, हम और आप सॉल्व करेंगे।
हम्म
आप कहते हैं इंटरनेशनल कम्युनिटी क्यों नहीं बोलती, ये नहीं बताते किसी को, ठीक है। उसके बाद में आपने वही बात इसराइल वाली, चार जंगें लड़ लीं, कुछ नहीं उखाड़ा, तो एक्सेप्ट कर लो फिर, जितना सच बर्दाश्त कर सकते हो वो तुम्हारे दिमाग की ताकत है।
हम्म
तो यहाँ यही है कि इनको ये अभी भी उस हैंगओवर में है कि Kashmir का एक बोन ऑफ कंटेंशन है। मुज़म्मिल असलम साहब जिन्होंने पोटेंशियली पाकिस्तान की इकॉनमी चलानी है अगले इलेक्शन के बाद, क्योंकि पीटीआई के मेन मैन है शौकत तरीन के साथ, उनसे मैंने सवाल किया कि हिंदुस्तान से ट्रेड होनी चाहिए या नहीं। उन्होंने कहा पागल हैं आप क्या, किस किस्म की बात कर रहे हैं Kashmir के मजालिम के साथ आप ये सब करेंगे, हिंदुस्तान से बात करेंगे, ट्रेड करेंगे उनसे, ये विजन है, देख लें क्या फ्यूचर है।
सही बात है।
तो ये चीज़ है कि ये, ये रेडिकलिज्म जो है यहाँ पर, अब so we are going to be reduced to nobodies and this continent is all about China and India and the future is east because the West is slightly losing ground. और EU का बहुत बड़ा हाथ है उसमें कि वो टूट गई।
तो इतना वीडियो था और आपने देख लिया कि किस तरह की बातें हुई। जाहिर सी बात है यार, Kashmir वाकई Dead Horse है। आप Kashmir Kashmir चिल्लाते रहिए, लेकिन जो Kashmir के लिए आप लोगों ने कर दिया है ना, वो अब इंटरनेशनल कम्युनिटी आपसे सुनने वाली नहीं।
सही बात है।
वो समझ गई है कि किसका पक्ष राइट है और किसका रॉन्ग है। आप लोग इन्वेडर थे Kashmir में, इसलिए यूएन के रेजोल्यूशंस कहते हैं कि आपको नॉन कश्मीरी जितने हैं, यानी कि फौज बाकी चीजें जो लगा रखी हैं, वो सब वापस करनी पड़ेंगी।
हम्म।
इंडियन कम करेंगे अपनी फौज, वापस नहीं करेंगे। यूएन रेजोल्यूशंस की बात कर रहा हूं, जाके पढ़ लीजिए आप लोग थोड़ा यूएन रेजोल्यूशंस के बारे में। और छोड़ो यार, यूएन यूएन छोड़ दो, ये तो मसला है अब बायलैटरल है, ये इंडिया और Pakistan के बीच का मसला है, किसी तीसरे पक्ष का है नहीं। दोनों देश इस पे साइन कर चुके हैं अग्रीमेंट, ये भी आप लोगों को ज्यादा लोगों को पता नहीं है।
हाँ। बताते नहीं।
शिमला समझौते में भी यही हुआ था। तो सोचिए कि काहे यूएन चिल्ला रहे हो, छोड़ दो यूएन में, और जो है उसे मान लो। बाकी एक बात कही मुजम्मिल भाई ने कि वो एलओसी अब रही नहीं, इंटरनेशनल बॉर्डर हो गया।
सही बात है।
नहीं नहीं सर, वो एलओसी ही है, क्योंकि उस पार भी तो हमारा ही है, कानूनन दस्तावेजन वो भी तो हमारा ही है, पाकिस्तानी ऑक्यूपाइड जम्मू Kashmir, तो वो एलओसी ही है अभी, लाइन ऑफ कंट्रोल ही है, वो आईबी नहीं है, इंटरनेशनल बॉर्डर नहीं है।
हेलो सही। हाँ।
और वो हम उसे एलओसी ही मानेंगे जब तक कि वो पार्ट वापस रीयूनिफिकेशन नहीं हो जाती।
दिया था, मुझे अभी पक्का याद नहीं आ रहा भाई, लेकिन कोई जर्नैल था हमारा, बड़े ही आर्मी का था, उसने अंदर अपने मारे हैं भाई, मुसलमानों को मारा है
और उन्हें दहशतगर्द डिक्लेयर किया गया।
तो भाई ये मैं तो कहता हूँ कि ये भाई साहब इस्लाम का सिर्फ नाम ही इस्तेमाल किया गया है। बाकी कायदे आज़म की जो उन्होंने बात की कि उन्होंने बोला कि भाई शायद ये बंटवारा हो जाएगा लेकिन आना जाना हमारा लगे रहेगा। अगर ऐसी सोच रखते थे ना तो Kashmir पर ना चढ़ दौड़ते पहले दिन आते ही।
तो दोस्तों ये थी हमारी आज की वीडियो। आलोक सर की वीडियोस देखने में बहुत ही मज़ा आता है और बहुत कुछ जानने को भी मिलता है। जो जिस तरीके के वीडियोस ये लाते हैं तो पाकिस्तानियों को वैसे भी ये पेलते ही रहते हैं अपने फैक्ट्स के साथ, जैसे मेजर साहब करते हैं वैसे आलोक सर भी करते हैं, लेकिन उनका अंदाज़ थोड़ा डिफरेंट है। और जो मुजम्मिल सैयद मुजम्मिल भाई बात कर रहे थे मोदी जी के बारे में, जिस तरीके से वो बात कर रहे थे, मुझे लगता है उनको मोदी जी कुछ खास पसंद नहीं है काफ़ी सारे पाकिस्तानियों की तरह। तो आपके क्या विचार है वो हमें comment सेक्शन में लिख के ज़रूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक करना मत भूलिए और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना भी मत।